मैनी टाइम ऐसा होता है कि दोस्तों आपका ब्रेकअप हो जाता है, आपका जो प्यार है आपको रोता हुआ छोड़ जाता है, आपका दिल तोड़ के चला जाता है। अब क्या होता है, आप जैसे तैसे अपने आप को संभालते हैं और लाइफ में थोड़ा सा मूव ऑन होने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा खुश रहने लगते हैं और वैसे अचानक ही आपके बीते हुए कल का मैसेज आता है, आपके एक्स बॉयफ्रेंड या फिर गर्लफ्रेंड का मैसेज आता है, कॉल आता है और वो आपसे सॉरी बोलता है। वो इंसान आपके आगे रोता है, बिलखता है और कहता है कि प्लीज़ मुझसे गलती हो गई, माफ़ कर दो, मुझे ज़िंदगी में वापस बुला लो। अब आपके दिल में जो छुपा हुआ प्यार था वो निकल के बाहर आता है और आपको लगता है कि यार एक मौका देना तो बनता है, अब ये गलती नहीं करेगा, इसको सीख मिल गई है तो क्यों नहीं एक मौका दे दिया जाए। सो, अगर आपके साथ में भी ऐसा कुछ हो रहा है और आप भी अपने उस प्यार को दोबारा मौका देना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे रीजन बताने वाली हूँ जिसके वजह से वो आपकी जिंदगी में दोबारा आ रहा है। आप पहले इन रीजंस के बारे में जानिए कि वो क्यों आना चाहता है, फिर आप खुद ही डिसाइड कीजिएगा कि उसको दोबारा जिंदगी में एंट्री देनी है या फिर नहीं देनी है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों देखिए, इस दुनिया में कुछ भी होता है ना, उसके पीछे कोई ना कोई कारण जरूर होता है, उसके पीछे कोई ना कोई रीजन जरूर होता है। जो इंसान आपको छोड़ के, आपको ठुकरा के चला गया था, वो इंसान दोबारा आपकी जिंदगी में आ रहा है तो इसके पीछे भी कोई रीजन तो होगा ही ना। तो कौन-कौन से रीजन हो सकते हैं? सबसे पहला रीजन जो हो सकता है वो ये कि उसने आपको छोड़ा था क्योंकि उसकी जिंदगी में कोई और आ गया था, आपसे बेटर इंसान उसको मिल गया था। अब वो आपको छोड़ के चला गया उस बेटर इंसान के लिए, उस अच्छे इंसान के पास में। जब उसने आपको छोड़ा और उस इंसान के साथ में रहना शुरू किया तो उसको ये एहसास हुआ कि आप उस इंसान से ज्यादा अच्छे हैं, जो आपके अंदर क्वालिटीज हैं उस इंसान से ज्यादा अच्छी हैं, आपके साथ में उसकी ज्यादा अच्छे से निभती है। मीन्स जब उसके साथ में रहना शुरू किया, टाइम स्पेंड किया आपके एक्स बॉयफ्रेंड या फिर गर्लफ्रेंड ने, तो उसने दोनों को कंपेयर किया, दोनों को कंपेयर करने में आप ज्यादा अच्छे थे, इसलिए वो अब आपके पास में आना चाहता है। अब दूसरा रीजन क्या होता है आपके एक्स के लौटने का, वो ये होता है कि जब आपका एक्स आपके साथ में था तो उसको बहुत सारे और अच्छे ऑप्शंस मिलते थे, बहुत सारे अच्छे लोग उससे टकराते थे और उसको ये फील होता था कि भाई आपसे बेटर ऑप्शंस उसको मिल जाएंगे, आपसे अच्छे लड़के या फिर आपसे अच्छी लड़कियां उसको मिल जाएंगी, इसलिए उसने आपसे ब्रेकअप कर लिया क्योंकि आपके अंदर कमियां उसको दिखने लगी थी। अब ब्रेकअप कर लिया इस गलतफहमी में कि आपसे ज्यादा अच्छे लोग हैं।
अब छोड़ने के बाद उसको ये फील हुआ कुछ टाइम अकेले बिताने के बाद में कि वो तो सिंगल ही है और सिंगल ही रहेगा, क्योंकि उसको तो कोई घास भी नहीं डालता। आप उसको प्यार करती थी या फिर करते थे तो उसको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे थे, लेकिन रियलिटी में उसके लिए कोई ऑप्शन नहीं है और वो अकेले ही रहने वाला है। उस अकेले रहने के डर से वो इंसान दोबारा आपके पास में आना चाहता है, आपकी ज़िंदगी में आपका प्यार बन के रहना चाहता है। अब तीसरा रीजन कौन सा है? दोस्तों, आपने जब we met movie देखी है, उसमें गीत यानी कि करीना कपूर का एक बॉयफ्रेंड था अंशुमन। अंशुमन एक छोटा सा बिजनेसमैन था। उसके पीछे गीत हद से ज़्यादा पागल होती है, बावली होती है, घर छोड़ देती है, उसके साथ रहना चाहती हैं, उसके घर पर जाती हैं, प्यार की भीख मांगती है, लेकिन अंशुमन उसको भाव नहीं देता। लेकिन जिस दिन अंशुमन को ये पता चलता है कि जो इतना फ़ेमस, इतना बड़ा बिलीनियर जो बिजनेसमैन है, जो शाहिद कपूर है, वो उस गीत के पीछे पागल है, वो इंसान अंशुमन की गर्लफ्रेंड के पीछे पागल है, तो अंशुमन के दिल में अचानक से गीत के लिए प्यार जग जाता है। क्यों? क्योंकि अंशुमन को लगता है कि यार वो लड़की जो मेरे पीछे थी उसमें कुछ बात तो होगी, या उसमें कुछ तो ऐसा होगा कि इतना पैसे वाला आदमी जिसके पीछे छत्तीस लड़कियाँ घूमती हैं वो उस लड़की के पीछे पागल है, और इस वजह से वो गीत से शादी करना चाहता है, गीत के पीछे पागल हो जाता है। अब यही हो रहा है उस इंसान के साथ में। हो सकता है आपका कोई ऐसा नया फ्रेंड बन गया हो जो बहुत ज्यादा बेटर हो उससे, जो आपका एक्स है उससे, और आपको पसंद करने लगा हो। अब ये चीज पता चल गई है आपके एक्स को। अब इसी वजह से आपका एक्स बेचैन है, उसको लग रहा है कि यार इतना अच्छा इंसान आपके पीछे पड़ा है तो आप में कुछ तो बात होगी, और इसी वजह से वो बेचैन है, उसको लग रहा है उसने बहुत कमाल की चीज छोड़ दी है, और इस वजह से वो आपके पास में वापस आना चाहता है, आपकी जिंदगी का हिस्सा बनना चाहता है। फोर्थ रीजन क्या है आपके एक्स का वापस लौटने का? दोस्तों, हो सकता है ब्रेकअप के बाद आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव किया हो। हो सकता है कि जब आपका ब्रेकअप हुआ उसके बाद से अब तक आप ज़्यादा सुंदर लगने लगे हो, ज़्यादा हैंडसम बन गए हो, आपने जिम ज्वाइन कर लिया हो, अच्छी खासी बॉडी बना ली हो, या फिर आपने अच्छी जॉब गेट कर ली हो, आपने कोई गवर्नमेंट जॉब गेट कर ली है, आपका अच्छा सैलरी पैकेज हो गया है, या आपके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसी क्वालिटीज़ निखर के आ गई हैं, आपने कुछ ऐसी चीज़ें लर्न की हैं जो आप पहले नहीं जानते थे। अल्टीमेटली आपने अपनी ज़िंदगी में कुछ अचीव कर लिया है, आप किसी मुकाम पर पहुँच गए हो, आपने अपने आप को पहले से बेटर बना लिया है, और इस वजह से वो इंसान आपकी ज़िंदगी में वापस आना चाहता है। क्योंकि देखिए, मैं हमेशा एक चीज़ अपनी वीडियो में बोलती हूँ कि हर एक इंसान को अपनी पर्सनल ग्रोथ पर फोकस रखना चाहिए, हमें अपने आप को हमेशा you know improve करते रहना चाहिए।
अब जो इम्प्रूवमेंट होता है ना, वो आपको तो खुशी देता ही देता है, आपके जो आसपास लोग होते हैं उनको भी आपके तरफ अट्रैक्ट करता है। आप जब पहले उसके साथ में थे तो आप में वो बात कमाल की बात नहीं थी जो बात अब आ गई है। और जो कमाल की बात आई है, जो अचीवमेंट आपने ली है, जो you know progress आपने अपने करियर में, अपनी लाइफ में किया है, उसकी वजह से वो इंसान आपके तरफ खिंच रहा है और इसी वजह से वो आपकी तरफ वापस आ रहा है, आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बनना चाहता है। अब ये वो चार रीज़न है दोस्तों जिसके वजह से आपका जो एक्स है आपकी ज़िंदगी में लौटना चाहता है। अब आप ये डिसाइड कीजिए कि जो आपका एक्स है वो क्यों आ रहा है आपकी ज़िंदगी में, वो अपनी ज़िंदगी में धोखा खा चुका है इसलिए आ रहा है, या आपका कोई बॉयफ्रेंड है इसलिए आ रहा है, या फिर आपने कुछ अचीव कर लिया है इसलिए आ रहा है। ये सोचना आपका काम है। और क्या आप एक ऐसे इंसान को मौका देना चाहेंगे जिसने आपको छोड़ दिया था, आपका दिल तोड़ा था, आपके दुख का ख्याल नहीं किया था? अगर आप देना चाहते हैं तो ये बिल्कुल आपकी चॉइस है, क्योंकि ज़िंदगी आपकी है।